नमस्कार साथियों, मेरा नाम है अक्षय और Drishti IAS के audio article programme में आपका स्वागत है। आज का हमारा audio article the Hindu में छपे लेख narrow view on Supreme Court's PMLA verdict और इंडियन एक्सप्रेस में छपे लेख by upholding PMLA Supreme Court puts its stamp on Kafka's law के सम्मिलित सारांश पर आधारित है। इसमें टीम दृष्टि के इनपुट्स भी शामिल हैं। यह audio article सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र 2 के भारतीय संविधान एवं राज्य व्यवस्था खंड से जुड़ा है। तो आइए audio article की शुरुआत करते हैं। हाल के दिनों में जो दो बातें आपने खबरों में बार बार सुनी और पढ़ी होंगी वो हैं ED और money laundering. Money laundering एक ऐसी गैर कानूनी प्रक्रिया है जिसमें अवैध रूप से अर्जित आय को छिपाया या बदला जाता है। इसमें ऐसे क्रियाकलाप किए जाते हैं जिससे अवैध रूप से अर्जित आय वैध स्रोतों से उत्पन्न आय प्रतीत होती है। इससे भ्रष्टाचार जैसी गतिविधियां बढ़ती हैं। इसके साथ ही इससे सरकार के राजस्व पर भी नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इस तरह से अर्जित आय पर आमतौर पर किसी भी प्रकार का टैक्स यानी कर नहीं चुकाया जाता। इसी सब को देखते हुए भारत सरकार द्वारा money laundering करने वालों पर नकेल कसने के लिए एक संस्था बनाई गई थी। इस संस्था का नाम ED यानी प्रवर्तन निदेशालय है। इसे money laundering को रोकने के लिए विभिन्न प्रकार की शक्तियां भी दी गईं। वैसे तो यह अक्सर खबरों में बनी रहती है, लेकिन हाल ही में Supreme Court के एक फैसले के बाद यह खासा चर्चा में आ गई है। दरअसल Supreme Court में कई याचिकाएं दायर की गई थी। इन याचिकाओं में prevention of money laundering act के तहत ED को प्राप्त शक्तियों की संवैधानिकता को चुनौती दी गई थी। Supreme Court ने इस संदर्भ में अपने हालिया फैसले में ED को प्राप्त शक्तियों को बरकरार रखा है। ऐसे में आज के audio article में हम जानेंगे कि ED क्या है, ये कैसे काम करती है और इसके विभिन्न पहलुओं को भी समझने का प्रयास करेंगे। साथ ही हम prevention of money laundering act के बारे में भी जानेंगे। तो आइए सबसे पहले ED के बारे में जान लेते हैं। स्वतंत्रता के बाद देखा गया कि भारतीयों द्वारा विदेशों में चल रहे एक्सचेंजों में पैसा लगाया जाने लगा, जिसमें कुछ गड़बड़ियों के मामले भी सामने आए। ऐसे में मुद्दा उठा कि क्या जो लेन देन हो रहे हैं वो सही दिशा में हो रहे हैं या उनमें कुछ गड़बड़ियां हैं। हालांकि इस प्रकार की जांच के लिए भारत में पहले से ही एक कानून FERA यानी विदेशी मुद्रा विनियमन अधिनियम नाम से मौजूद था, लेकिन फिर भी इसके लिए एक मजबूत संस्था की आवश्यकता महसूस की गई। इसी संदर्भ में आर्थिक मामलों के विभाग ने एक यूनिट के प्रस्ताव पर चर्चा शुरू कर दी। इसी क्रम में 1 मई 1956 को ED की स्थापना आर्थिक कार्य विभाग के नियंत्रण में एक प्रवर्तन इकाई के रूप में की गई थी। ये इकाई साल 1947 के FERA यानी फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट के तहत स्थापित की गई थी। अगले साल 1957 में इस इकाई का नाम बदलकर Enforcement Directorate यानी प्रवर्तन निदेशालय कर दिया गया। शुरुआत में ED केंद्रीय वित्त मंत्रालय के आर्थिक मामलों के विभाग के अधीन काम करती थी, लेकिन साल 1960 में इसे बदलकर वित्त मंत्रालय के राजस्व विभाग के अधीन कर दिया गया। इस तरह प्रवर्तन निदेशालय एक बहु अनुशासनिक संगठन है जो money laundering के अपराध और विदेशी मुद्रा कानूनों के उल्लंघन की जांच के लिए अधिदेशित है और ये भारत सरकार की एक आर्थिक खुफिया एजेंसी की तरह भी काम करती है। अब सवाल है कि ED को किन किन कानूनों के तहत शक्तियां प्राप्त होती हैं। गौरतलब है कि भारत सरकार द्वारा समय समय पर money laundering को रोकने के लिए कानून बनाए गए हैं। इसके अलावा इस प्रकार की गतिविधियों में शामिल लोगों पर नकेल कसने के लिए भी प्रावधान किए गए हैं। भारत सरकार द्वारा बनाए गए इन्हीं कानूनों से ED को शक्तियां प्राप्त होती हैं। इस सूची में सबसे पहला नाम FERA act का आता है। दरअसल इस अधिनियम का मुख्य कार्य विदेशी भुगतान पर नियंत्रण लगाना था। इसके साथ ही पूंजी बाजार में काले धन पर नजर रखना, विदेशी मुद्रा के आयात और निर्यात पर भी नजर रखना था। इस तरह फेरा कानून को भारत में विदेशी भुगतानों पर नियंत्रण लगाने और विदेशी मुद्रा का सदुपयोग करने के लिए बनाया गया था। हालांकि वर्तमान में यह लागू नहीं है, लेकिन इसके तहत 31 मई 2002 तक जारी कारण बताओ नोटिस का उल्लंघन होने पर ED कार्यवाही कर सकती है। आगे चलकर भारत में आर्थिक सुधार तथा उदारीकरण की नीति अपनाई गई, जिसके बाद सरकार द्वारा उदार रुख अपनाते हुए साल 1999 में फेरा की जगह FEMA यानी विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम लाया गया। FEMA यानी FEMA कानून का उद्देश्य विदेशी व्यापार और भुगतान की सुविधा से संबंधित कानूनों को एकीकृत और संशोधित करना था। इसके साथ ही भारत में विदेशी मुद्रा बाजार के व्यवस्थित विकास और रखरखाव को बढ़ावा देना भी इसका प्रमुख उद्देश्य है। दरअसल FEMA की शुरुआत निवेशकों के लिए अनुकूल वातावरण प्रदान करने हेतु की गई थी। यही वजह है कि FEMA एक अर्थ में पूरी तरह सिविल कानून है, क्योंकि इसके उल्लंघन में केवल मौद्रिक दंड या अर्थदंड का ही प्रावधान है। इसके तहत ED उल्लंघन के मामलों में संबंधित व्यक्ति पर कार्यवाही कर सकती है। इन दोनों कानूनों के अलावा ED को सबसे अधिक शक्तियां अगर किसी कानून से मिलती हैं तो उसका नाम है PMLA यानी prevention of money laundering act या धन शोधन निवारण अधिनियम। इस कानून को भारत में साल 2002 में अधिनियमित किया गया था। इसके बाद इसमें 3 बार संशोधन किया जा चुका है। Prevention of money laundering amendment act 2012 के माध्यम से अपराधों की सूची में धन को छुपाना, अधिग्रहण, कब्जा और धन का क्रिमिनल कामों में उपयोग इत्यादि को शामिल किया गया। इसके अंतर्गत RBI, SEBI और बीमा विनियामक एवं विकास प्राधिकरण को लाया गया है। इस तरह इस अधिनियम के प्रावधान सभी वित्तीय संस्थानों, बैंकों, म्यूचुअल फंडों, बीमा कंपनियों और उनके वित्तीय मध्यस्थों पर लागू होते हैं। यह कानून अपनी प्रकृति में एक आपराधिक यानी क्रिमिनल प्रकृति का है। PMLA के तहत दोषी पाए जाने पर अपराधी के धन को जब्त करने का प्रावधान है। इसके साथ ही ED इस तरह के धन से बनाई गई संपत्ति को भी कुर्क कर सकती है।
इसके अलावा इसमें ED को यह अधिकार दिया गया है कि वह money laundering के मामलों में किसी व्यक्ति को गिरफ्तार कर सकती है। PMLA act की धारा 24 के मुताबिक आरोपी व्यक्ति को खुद ही अपने आप को निर्दोष साबित करना होता है। इसकी अन्य धारा के मुताबिक आरोपी व्यक्ति द्वारा ED को दिया गया बयान ही न्यायालय में सबूत के तौर पर प्रस्तुत किया जा सकता है। इस तरह PMLA act ED को कई विशेष शक्तियां प्रदान करता है। आइए अब जान लेते हैं कि PMLA के प्रावधानों पर आखिर विवाद क्यों खड़ा हुआ है। इस कानून के तहत ED को यह शक्ति दी गई है कि वह money laundering के आरोपी की पहचान करे और उस पर कार्यवाही करे। गौरतलब है कि CrPC यानी आपराधिक प्रक्रिया संहिता कहती है कि अगर किसी एजेंसी या पुलिस ने कोई मामला दर्ज किया है तो उस एजेंसी का काम है कि वो संबंधित व्यक्ति को गुनहगार साबित करके दिखाए। लेकिन PMLA act की धारा 24 कहती है कि अगर किसी व्यक्ति के ऊपर money laundering का आरोप लगता है तो उस व्यक्ति का यह दायित्व होगा कि वह खुद को निर्दोष साबित करके दिखाए। इसमें ED को यह अधिकार दिया गया है कि वह किसी व्यक्ति को तलब कर सकती है, साथ ही किसी मामले में संबंधित व्यक्ति के बयान ले सकती है और उन्हें दर्ज कर सकती है। गौरतलब है कि ED द्वारा लिए गए बयान को न्यायालय में सबूत के तौर पर प्रस्तुत किया जा सकता है, जबकि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 20 में कहा गया है कि किसी व्यक्ति को अपने खिलाफ साक्षी या गवाह होने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा। इसके अलावा सामान्य कानूनों में भी पुलिस को दिया गया बयान न्यायालय में सबूत के तौर पर मान्य नहीं होता है। ED जब कोई मामला दर्ज करती है तो उसे FIR नहीं कहते हैं, बल्कि उसे ECIR यानी एनफोर्समेंट केस इंफॉर्मेशन रिपोर्ट कहते हैं। ED किसी व्यक्ति को गिरफ्तार करते समय उसे ECIR की कॉपी उपलब्ध नहीं कराती है। इस कारण वह व्यक्ति ये जान नहीं पाता है कि उसके ऊपर आरोप क्या है या उसे किस मामले में गिरफ्तार किया जा रहा है। जबकि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 22 और अन्य सामान्य कानूनों में कुछ अपवादों के साथ कहा गया है कि किसी व्यक्ति को बिना कारण बताए गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। इसीलिए आलोचकों द्वारा PMLA act के इन प्रावधानों की आलोचना की जाती है। उनका आरोप है कि इस कानून के कई प्रावधान गैर संवैधानिक हैं। इस कानून के कई प्रावधान मूल अधिकारों का उल्लंघन करते हैं। इसी संदर्भ में कई लोगों द्वारा उच्चतम न्यायालय में करीब 242 याचिकाएं दायर की गई थीं। उन्होंने याचिकाओं के माध्यम से मांग की थी कि न्यायालय PMLA act के विवादित प्रावधानों को गैर संवैधानिक घोषित करे। इसके साथ ही उच्चतम न्यायालय इस संदर्भ में ED की शक्तियों को भी कम करे। उच्चतम न्यायालय ने इन तमाम याचिकाओं को क्लब यानी समेकित करते हुए इन पर एक साथ सुनवाई की। सुनवाई के बाद कोर्ट ने ED की शक्तियों को बरकरार रखा। साथ ही कोर्ट ने कहा कि money laundering कोई साधारण अपराध नहीं है, इसलिए इससे निपटने के लिए कठोरता आवश्यक है। यह अर्थव्यवस्था के साथ साथ समाज को भी प्रभावित करता है।
इसके साथ ही यह अन्य गंभीर आपराधिक गतिविधियों को भी बढ़ावा देता है, जैसे कि भ्रष्टाचार, आतंकवाद तथा नशीले पदार्थों का कारोबार इत्यादि। इसलिए उच्चतम न्यायालय ने PMLA act के कथित विवादित प्रावधानों को वैध करार दिया है। तो आइए इस सब के बाद जान लेते हैं कि इस मामले में आगे की राह क्या हो सकती है। चूंकि money laundering एक गंभीर मामला है, इसलिए इसे रोकने के लिए उचित कदम उठाए जाने की ज़रूरत है। इस संदर्भ में ED यानी प्रवर्तन निदेशालय को PMLA act द्वारा प्रबल शक्तियां दी गई हैं, जो ED को money laundering के मामलों से निपटने में सक्षम बनाती हैं। यह एक्ट ED को एक सिविल कोर्ट के समान ही शक्तियां प्रदान करता है। ED को प्राप्त प्रबल शक्तियों के कारण ही इसके दुरुपयोग की संभावनाएं भी बढ़ जाती हैं। इसे राजनीतिक विरोधियों के खिलाफ हथियार के रूप में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। हाल के दिनों में सरकार पर ऐसे कई आरोप भी लगते रहे हैं। देश के विपक्षी दल लगातार केंद्र सरकार पर आरोप लगा रहे हैं कि वो ED का राजनीतिक इस्तेमाल कर रही है। इसलिए सरकार को ऐसे किसी आरोप से बचने के लिए चाहिए कि वह ED का उपयोग यथोचित रूप से ही सुनिश्चित करे। अगर PMLA act का इस्तेमाल विरोधियों के खिलाफ एक हथियार के रूप में किया जाता है तो ये जाहिर तौर पर अपनी प्रासंगिकता खो देगा। इसके साथ ही इस बात का भी ख्याल रखा जाना ज़रूरी है कि नागरिकों के मूल अधिकार सुरक्षित रहें। इस संदर्भ में उच्चतम न्यायालय को भी विशेष ध्यान रखना चाहिए। इसके अलावा PMLA act के ऐसे प्रावधानों पर पुनर्विचार करने की ज़रूरत है जिनसे मामले की जांच की प्रक्रिया ही सज़ा बन जाती है। कुल मिलाकर किसी भी संस्था या कानून को संविधान सम्मत बनाने पर जोर देना चाहिए, जिससे देश में विधि का शासन स्थापित रहे। चलिए अंत में आज के अभ्यास प्रश्न की बात कर लेते हैं। आज का हमारा प्रश्न है, धन शोधन निवारण अधिनियम 2002 के प्रावधानों को असंवैधानिक बताना कितना तर्कसंगत है? परीक्षण कीजिए। धन्यवाद।